हिंदू धर्म में अष्टमी का महत्व बहुत अधिक माना गया है। हिंदू पंचांग में अष्टमी दो बार आती है हर महीने में, एक कृष्ण पक्ष में, दूसरी शुक्ल पक्ष में। दुर्गा अष्टमी हर महीने की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को ही होती है। शुक्ल पक्ष की इस अष्टमी में देवी दुर्गा का व्रत व पूजन किया जाता है। चैत्र नवरात्रि के दौरान पड़ने वाली अष्टमी को महाअष्टमी व दुर्गा अष्टमी कहा जाता है। इसी तरह से हर महीने पड़ने वाली अष्टमी को मासिक अष्टमी के नाम से जाना जाता है। आइए जानते हैं मई में कब है मासिक दुर्गा अष्टमी व पूजा विधि। इससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करिएगा। ये तो आप सभी जानते ही हो कि मासिक अष्टमी का पर्व माँ दुर्गा को समर्पित है। मासिक दुर्गा अष्टमी पर विधि विधान से दुर्गा माँ की उपासना की जाती है। 2022 मई में मासिक दुर्गा अष्टमी 8 मई दिन रविवार शाम 5 बजे आरंभ होगी और 9 मई दिन सोमवार को शाम छः बजकर बत्तीस मिनट पर समाप्त होगी। उदय तिथि 9 मई को होगी। तो 9 मई 2022 दिन सोमवार को मासिक दुर्गा अष्टमी मनाई जाएगी। आइए अब जानते हैं मासिक दुर्गा अष्टमी की पूजा विधि। सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद घर के मंदिर या पूजा स्थान पर गंगा जल से शुद्धिकरण करें। मंदिर में घी का दीपक जलाकर माँ को अक्षत, लाल फूल, सिंदूर, मिठाई या फल का भोग लगाएं। दुर्गा चालीसा का पाठ करें, माँ की आरती उतारें और माँ दुर्गा का भोग लगाएं। दी गई जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा।